करनार यम्ना नगर मार्क पर इंद्री के पास एक चाले ने स्कूटी सवार महीला को टक्कर मार दी जिससे महीला चाले के टायर के नीचे आ गई जिससे उसकी मोके पर ही मोथ हो गई इस हाथ से के बाद चाला चाल लग चाला छोड़कर मोखे से फरार हो गया गटना की जानकारी स्थानिये लोगों ने पुलिस को दी सुचना के बाद पुलिस ने मोखे पर पहुँचकर मामले की जाश शुरू कर दी एसाई नरेश कुमार ने बताया कि इंदरी से एक महिला सवीता अपनी स्कूची पर सवार होकर गाव जनेसरो जा रही थी उसके पीछे उसका पती एक अन्यवाहन से आ रहा था जैसे ही वो बेस्ट फूट के पास पहुची तो पीछे से तेज गती से आ रहे च्राले ने उसे तक्कर मार दी जिससे वो औसंतूरित होकर च्राले के टायर के नीचे आ गई नरेश कुमार ने बताये कि महिला की मोखे पर ही मोत हो गई है पुलिस ने शवक को कबजे मिले कर पोस्ट माचम के लिए कलपना चावला हस्पताल भेज दिया है उन्हेंने बताये कि परिजनों के बयानों के अधार पर मामला दर्जकर आगामी कारेवाही की जाएगी आपको बता दे कि इंदरी करनाल मार्क को चोड़ा करने का काम चल रहा है जिसके चलते सड़क पर काफी तोड़ फोड़ की जा रही है जिससे वहांचालकों को काफी समस्याओं का सामना भी करना पट रहा है रोजाना इस सड़क पर हाथ से होते रहते हैं कारे अक्तियंत धीमी गती से चल रहा है बार बार प्रशासन को आगहा करने के बावजूद भी निर्मान कारे में तेजी नहीं आ रही है देखें इंदिर से सवधाता अमित कुमार की बोट कोड़ा एकर स्वासक सी 0278 के चालक नामपद नामा लमुटी ने गफ्लत लापरवाई और तेज के पियर चलात हो है इसके प्रिवा में अच्छे से तक्क्र मारी और जो अन्बैलेंस होगे तक्क्र लगने होज़े से उसके प्राले के ताहर जिनित के आगे इसकी मोचों की म जैड़ा उसक्र पनाता गोला के लिए टाहर जो फ्रिवार कोड़ शेकि मँट्री में अच्छे सामने आपके आपके सामने इसकी मटिए ताहलक के शलाफ कर लेंगे एक अगे सामने जाए मुटें डंपर कम्ने ले लिया है। एफ तो ठंबर कमजे में लेलिया है। अमफर जोटी गार्ण वोल्ड-क्राइब के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैन्नेवान